सत्कार योग प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. गुजर जाए जो दर तेरे, सफल ओ जिंदगानी जो तेरे काम आ जाए मुबारक ओ जवानी। सतगुरु निरंकार दातार के चरणों में हम सब हाथ जोड़कर यही मांग मांगते हैं कि हे सच्चे पातशाह, आप जी के चरणों में हमारी ये जो जिंदगी है वो गुजर जाए। एक एक पल, एक एक श्वास आप जी के चरणों में बंदगी करते हुए बीते। साध संगत जी, आज जो विचारों का टॉपिक है, जो दासी आप जी के आशीर्वाद से विचार शेयर करने जा रही है, इन विचारों का टॉपिक भी यही है कि सत्संग की महिमा। हाँ, संगत जी कहती हैं, एक एक स्त्री डेली दालान में दिया जलाया करती थी। एक दिन जब वह दिया जलाकर जाने लगी तो अचानक ही दिया बोल उठा, मातेश्वरी, मैं डेली तुम्हारे दालान का अंधेरा दूर करता हूँ, लेकिन मेरे अपने नीचे हमेशा अंधेरा रहता है। तुम दालान का अंधेरा दूर करने के लिए परेशान रहती हो, इसलिए शाम होते ही मुझे दालान में जला देती हो। किसी दिन मेरे नीचे का अंधेरा भी दूर कर दो। स्त्री ने दिए की बात को सुना, उसे आश्वासन दिया और घर के अंदर चली गई। वहां उसने आटे का एक और दिया बनाया, फिर उसे जलाकर पहले वाले दिए के पास ले जाकर रख दिया। स्त्री को एक और दिया अपने पास रखते देखकर पहले वाला दिया बोला, मातेश्वरी, मैंने तो तुमसे अपने नीचे का अंधकार दूर करने को कहा था, इसे हरने का भी कोई उपाय तो करो। स्त्री ने मुस्कुराते हुए कहा, आप अपने नीचे अब झांक कर देखो, वहां आज अंधेरा नहीं उजाला है, रोशनी है। दिए ने जैसे ही अपने नीचे झांका, आज वहां उजाला था। वह कृतज्ञ नजरों से स्त्री की ओर देखने लगा, कहने लगा कि मैं आपका आभार प्रकट करता हूँ। स्त्री ने मुस्क-, मीठी मुस्कान के साथ कहा, अकेला दिया अपने नीचे के अंधेरे को दूर नहीं कर सकता, लेकिन जब पास ही दूसरे दिए जल उठे तो वे सब एक दूसरे के अंधेरे को दूर कर देते हैं। यही है सत्संग की महिमा। इसलिए महात्मा संतों की संगत करने की प्रेरणा देते हैं। दुनिया का मार्गदर्शन करने वाले महात्मा भी संतों के सत्संग में आकर ही अपने अनदेखे अनजाने दोषों से, अवगुणों से छुटकारा पाने में सफल होते हैं। परमात्मा ही सत्य है, यही सब जगह हमेशा होता है। यह नजर तब आता है जब वक्त का पैगंबर इसकी जानकारी कराता है। जो परमात्मा को जान लेते हैं वो महात्मा एक साथ बैठकर इस परम पिता परमात्मा ईश्वर गॉड वाहेगुरु अल्लाह, जिसे हम कई नामों से पुकारते हैं, लेकिन यह एक ही है, इसकी चर्चा करती हैं, इसका गुणगान करती हैं, इसे याद करती हैं, इसके दर्शन करते हैं, तो उस कार्यक्रम को सत्संग कहते हैं। सत्संग की महानता के संबंध में महात्मा फरमाते हैं कि जब परमात्मा ने संत कबीर जी को आवाज़ दी कि आप बैकुंठ में आ जाओ, तो कबीर साहब जी रोने लगे। क्यों रोने लगे? कबीर साहब जी ने भ्रम दूर करते हुए कहा कि राम बुलावा भेजिया, दिया कबीरा रोए, जो सुख साधु संग में सो बैकुंठ न होए। कहते हैं कि जो सुख संतों महात्माओं के साथ है वो बैकुंठ में भी नहीं है, इसलिए मुझे रोना आ रहा है। सभी धर्म ग्रंथों में संत जनों ने साध संगत की महिमा का वर्णन किया है। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, एक घड़ी आधी घड़ी आधी ते पुनियाद, तुलसी संगत साध की कोट कटे अपराध। जब संतों का साथ रहता है तो इस परमात्मा की याद बनी रहती है। कहा गया है कि हमारे करोड़ों अपराध भी परमात्मा माफ कर देता है। भगवान श्री राम जी ने माता शबरी जी को नवधा भक्ति में बताया है कि प्रथम भक्ति संतन कर संगा, अर्थात संतों का संग जरूरी है। आगे कहा है, राम कथा के तेई अधिकारी, जिनको सतसंगत अति प्यारी।
कहते हैं कि राम कथा को सुनने के वही अधिकारी होते हैं जिनको सत्संगत प्यारी होती है। सत्य परमात्मा को जानने वालों का साथ बहुत जरूरी है। बिन सत्संग विवेक ना होई। सत्संग के बिना विवेक जागृत नहीं होता। इंसान नादानी में उल्टे सीधे कर्म करता रहता है। विचार करने की बात यह है कि क्या संगत और सत्संग एक ही चीज के दो नाम हैं? आइए विचार करें। संगत वो होती है, यदि अच्छे की संगत करोगे तो अच्छे बन जाओगे और बुरे का साथ करोगे तो बुरे बन जाओगे। यदि सुनार का साथ करोगे तो सुंदर गहने बनाना सीख जाओगे और यदि चोर का साथ करोगे तो चोरी करना सीख जाओगे। इंसान एक और गुण अलग-अलग आए, यह संगत का असर है। जैसे कहा है, कदली सीप भुजंग मुख, स्वाति एक गुण तीन, जैसी संगत कीजिए तैसो ही फल दीन। यदि स्वाति नक्षत्र की बूंद केले के पत्ते पर गिरती है तो कपूर बन जाती है। यदि सीप के मुख में गिरती है तो मोती बन जाती है। यदि सांप के मुख में गिरती है तो जहर बन जाती है। बूंद एक ही है, लेकिन जैसा साथ मिला वह वैसी ही बन गई। यह संगत का असर है। इसके विपरीत सत्संग का असर एक जैसा ही हुआ करता है, अर्थात साथ संगत में आने पर पॉजिटिव इम्प्रेशन ही पड़ता है। निरंकारी राजमाता जी हमेशा हमें अपने विचारों द्वारा समझाते कि चीनी की बोरी को चाहे जहाँ से भी खोलें चीनी ही निकलेगी। इसी प्रकार सत्संग में तो भक्ति ही मिलेगी। संगत का विपरीत है कुसंग, जबकि सत्संग का विपरीत कोई शब्द नहीं होता। जैसे कि आनंद का विपरीत शब्द नहीं होता। स्पष्ट है कि सत्संग की महिमा बड़ी विशाल है, जबकि संगत तो अलग-अलग असर छोड़ती है। वास्तव में सत्संग और संगत के इस अंतर को समझते हुए संगत को साध संगत के रूप में बदलते हुए भक्ति लाभ उठाने की जरूरत है। अर्थात सत्संग प्रथम भक्ति संतन कर संगा, सबसे पहली भक्ति की सीढ़ी हमें सत्संग बताई गई है। हम जब सत्संग में आते हैं, संतों महापुरुषों की हमें चरण धूलि भी मिलती है और सेवा भी मिलती है, सिमरन भी होता है। संतों महापुरुषों के दर्शन करना भी सेवा है, मर्यादा में बैठकर सत्संग सुनना भी सेवा है। साध संगत जी, सतगुरु हमें इसीलिए बार बार हमें झिंझोड़ते हैं, बार बार हमें समझाते हैं कि सत्संग में आना है। सेवा, सिमरन, सत्संग, इन तीनों से भक्ति पूरी होती है। इन तीनों में से अगर एक भी छूट जाए तो भक्ति अधूरी रह जाती है। इसलिए सतगुरु कहते हैं, जब सत्संग में आओगे तो सेवा भी होगी, सिमरन भी होगा, तीनों काम होते चले जाएंगे। इसलिए हमने सत्संग को भी महत्व देनी है। जब हम दूसरे काम, खाना पीना, उठना बैठना, चलना फिरना, अपने दुनियावी बिजनेस करते हैं, अपने पारिवारिक जिम्मेवारियों को निभाते हैं, तो हम अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए स्नान भी करते हैं, हम, हम खाना भी खाते हैं, और इसी तरह हमने मन को स्वस्थ रखने के लिए सत्संग भी करना है। और सतगुरु से हमने आशीर्वाद ये भी मांगना है कि सच्चे पातशाह हमें इतनी धन भी देना, इतनी माया भी देना कि हम संतों की सेवा में, परमार्थ में वो धन लगा सकें। ਜੋ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਅੰਦਰ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਲਗਾਉਂਦਾ ਏ, ਮਨ ਦੀ ਮੈਲ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਸਮਝੋ ਧੋਈ ਜਾਂਦਾ ਏ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਉਪਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਹੁੰਦੀ ਕੋਈ ਬਾਣੀ ਨਹੀਂ, ਮਨ ਆਪਣੇ ਨੂੰ ਭੇਟ ਚੜਾਉਣਾ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੁਰਬਾਨੀ ਨਹੀਂ। ਜਿੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਰੱਬ ਨਾ ਭੁੱਲੇ, ਵੱਡੀ ਥਾਂ ਵੱਡਾ ਸਥਾਨ, ਵੱਡੀ ਭਗਤੀ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਜੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਰ ਲਏ ਪ੍ਰਵਾਨ। ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਜੋ ਬੰਦਾ ਅਮਲੀ ਕਰਦਾ ਏ ਪ੍ਰਚਾਰ, ਕਹੇ ਅਵਤਾਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਜਾਵਾਂ ਸੌ ਸੌ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਬਲਿਹਾਰ। शहंशाह जी इतना सुंदर इस शब्द द्वारा हमें समझा रहे हैं कि जो इस तरह सतगुरु के उपदेश को अपने मन में बिठा लेते हैं, सतगुरु के संतों के ऊपर बलिहार जाते हैं, एक एक वचन को कर्म रूप में ढालते हैं, ऐसे संतों महापुरुषों के ऊपर मैं कुर्बान जाता हूँ। हम सतगुरु को रिझा पाएं, यही हम गुण सीख पाएं सतगुरु के चरणों में बैठकर कि सच्चे पातशाह जिससे आप खुश हो वही हमें कला देना, हम उस कला पर चले, हमें हिम्मत बख्शना, शक्ति भक्ति देना।
बल बुद्धि विवेक शक्ति भक्ति परिवार सहित सभी को देना, सभी को अपने चरणों से जोड़ के रखना और तन मन धन के सुख देते हुए सेवा सिमरन सत्संग की दात सभी की झोली में आए। झोली संतां दी भरो सुखां दे नाल, दातिया संत तेरे रहन सदा खुशहाल। हे सतगुरु माता जी, आप जी के चरणों में दासी बारंबार हाथ जोड़कर यही आशीर्वाद मांगती है। सतगुरु माता जी निरंकारी, राजपिता जी निरंकार दातार की सच्चे पातशाह सभी की झोलियां खुशियों से भरो, सभी के परिवार खुशहाल रहें। ये विचार करते हुए बहुत सी गलतियां भी हुई होंगी, उन गलतियों के लिए आप जी क्षमा कर देना। और दासी जो भी बोल बोल रही है इनको अमल रूप में लाते हुए अपना जीवन भी सुखी बनाए और औरों को प्रेरणा देकर उनको भी मिशन के साथ जोड़े। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.